शिमला में शादी से लोट रहे एक परिवार की कार पर चटान गिरने से दो लोगों की मोथ हो गई है जबकि दो जखमी हो गए हैं हासा शिमला के तहट आते थाना शेतर कुपवी के कुपवी दईया मार्ग पर दोपहर सबा तीन बजे के करीब हुआ जानकारी के नुसर गाड़ी में चार लोग सबार थी हासातना बयंकर था कि दो की मोखे पर ही मोथ हो गई मृतकों की पहचान सुनिल 40 बर्षय पुत्र संतराम गाउं सनत डागर बालु तैसिल कुपवी और प्रकाश अर्टालिस बर्षय पुत्र स्वर्गिय सहिराम गाउं सनत डागर बालु तैसिल कुपवी के रूप में हुई गायल दोनों मृत्कों की पतनिया हैं जिनकी पहचान सुमन पतनी सुनिल और गुलाबी देवी पतनी परकाश पता के रूप में हुई हैं सभी देहा से शादी समारों से घर बापस आ रहे थे इस दोरान घर से कुछी दूरी पर दोताली नामक स्थान पर दुरगटना के शिकार हो गए ठाना परबारी कुप भी अपनी पुलिस टीम के साथ मोके पर पहुँचकर आगामी कारबाई में जुटे हैं घायलो कस्थान ये लोगों की सहायता से सीबिल अस्पताल कुप भी बेजा जा चुका है हिमाचिर के लिए शिमला से वियोरू